Hello student, standard eight, question five पर पहुँचे हम 14.2 का, राइट। तो क्वेश्चन फाइव अभी कर रहे हैं हम। Question number five, factorise first कर रहे हैं। फर्स्ट में है P square plus six P plus eight. अभी यहाँ देखेंगे पी स्क्वायर है, एट स्क्वायर नहीं है, तो क्या करेंगे हम, थ्री टर्म्स है तो एट के फैक्टर्स करेंगे, सिक्स मिलना चाहिए, तो फोर टू जा एट होता है, फोर टू जा एट होगा, फोर प्लस टू करेंगे तो क्या आएगा सिक्स, तो सिक्स की प्लेस पर हम लिखेंगे फोर प्लस टू, तो P square plus four plus two into P plus eight, तो P square plus four P plus two P plus eight. तो अभी ये दोनों में से और ये दोनों में से कॉमन निकालेंगे, पी इंटू पी, दोनों में पी कॉमन है, फोर इंटू पी, ये दोनों में से टू कॉमन है तो two into P plus two into four, right. तो ये दोनों में से पी कॉमन निकालेगा तो बचेगा क्या, पी प्लस फोर बचेगा। ये दोनों में से टू कॉमन निकालेंगे, बचेगा क्या, पी प्लस फोर, तो पी प्लस फोर दोनों में कॉमन मिल गया हमें, तो क्या बचेगा, पी प्लस टू बचेगा। Okay, then we will do number second. तो सेकंड में क्या दिया है, सेकंड में दिया है Q square minus ten Q plus twenty one. तो अभी ट्वेंटी वन के फैक्टर करने के टेन मिलना चाहिए, तो सेवन प्लस थ्री टेन होगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होगा, राइट। तो इज इक्वल टू लिखेंगे हम क्यू स्क्वायर, टेन की जगह क्या लिखेंगे, seven plus three into Q plus twenty one, right. यहाँ पर भी हम देखेंगे क्या लिखा था हमने, सेवन इंटू थ्री लिखा था कि फोर एट का एट ही रखा था, तो ट्वेंटी वन का ट्वेंटी वन रखेंगे। Okay, then opening the bracket Q square minus seven Q minus three Q plus twenty one. अभी ये दोनों में से ये दोनों में से कॉमन, तो क्यू स्क्वायर मतलब Q into Q, seven into Q minus three multiply Q plus three into seven, ये दोनों में से क्यू कॉमन, ब्रैकेट में आएगा क्यू माइनस सेवन, यहाँ से क्यू बचा, यहाँ से सेवन, ये दोनों में से अभी माइनस थ्री कॉमन निकलेगा, राइट। तो यहाँ पर साइन चेंज हो जाएगी, क्यू माइनस सेवन हो जाएगा, राइट। तो क्यू माइनस सेवन दोनों में कॉमन आ गया, Q minus seven, Q minus three बचेगा फिर, Q minus three, okay. Then last number three, last of the exercise three में दिया है P square plus six P minus sixteen. तो अभी सिक्सटीन के फैक्टर करने के सिक्स मिलना चाहिए, राइट। एक प्लस एक माइनस, तभी माइनस मिलेगा हमें, okay. Eight minus two six होगा, एट मल्टीप्लाई माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, माइनस सिक्सटीन होगा, ओके। तो पी स्क्वायर प्लस सिक्स की प्लेस पर लिखेंगे eight minus two P minus sixteen. अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो P square plus eight P minus two P minus sixteen. अभी ये दोनों में से पी पी स्क्वायर है तो पी इंटू पी, ओके। तो पी मल्टीप्लाई पी लिखेंगे, एट मल्टीप्लाई पी लिखेंगे, minus two multiply P minus two into eight. तो ये दोनों में से पी कॉमन निकल रहा है, राइट, बचेगा क्या P plus eight, P common P plus eight, ये दोनों में से minus two common, right. Minus जब कॉमन निकलता है तो ब्रैकेट के अंदर की साइन चेंज हो जाएगी, तो पी प्लस एट हो जाएगा, तो पी प्लस एट दोनों में से कॉमन, तो ब्रैकेट में दूसरे ब्रैकेट में आएगा पी माइनस टू, राइट। तो ऐसे ये क्वेश्चन और ये एक्सरसाइज दोनों ख़त्म हुए। तो नेक्स्ट पोर्शन नेक्स्ट वीडियो में होगा।